हेलो दोस्तों, welcome to margdarshan study point. दोस्तों आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। अगर दोस्तों आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों नीचे मेरे एक छोटा सा रेड कलर के बटन को दबा के आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों सब्सक्राइब के साथ ही एक बेल आइकन का भी ऑप्शन आएगा, दोस्तों उसको भी दबा दीजिए, जिससे आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। दोस्तों आप इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिए। दोस्तों मैं इस वीडियो में आज बताऊंगा कि आप C E T C T E T का 2018 का फॉर्म कैसे भर सकते हैं और दोस्तों इसका आवेदन फीस कितना लगता है और दोस्तों लास्ट डेट कितना है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट CTET 2018 के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। टीचर बनने के इच्छुक उम्मीदवार CTET के लिए आवेदन कर सकते हैं और इसके माध्यम से उम्मीदवारों को कक्षा वन से आठ तक का टीचर बनने का मौका मिलेगा। वहीं जिन उम्मीदवारों को समझ नहीं आ रहा है वह कैसे ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, वह इन स्टेप्स को फॉलो करें फॉलो करें। और दोस्तों बता दें कि फॉर्म भरने की आखिरी तारीख सत्ताईस अगस्त है। दोस्त ऐसे भरे ऑनलाइन फॉर्म। चलिए दोस्तों सबसे पहले सीटी की अधिकारी website C T T dot N I C dot in पर आप दोस्तों जाएंगे। फिर दोस्तों वहाँ पर लिखा है online registration for C T दो हज़ार अठारह लिंक। फिर दोस्तों वहाँ पर आठवीं, दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट के लिए वैकेंसी करे आवेदन। फिर दोस्तों नाम मांगेगा, जन्मतिथि, लिंक, फ़ोन नंबर, घर का पता भरे। दोस्तों इतना चीज़ भरना अनिवार्य है। पहले नाम दोस्तों, फिर जन्मतिथि, फिर लिंग यानी मेल या फीमेल, फ़ोन नंबर, फिर दोस्तों घर का पता। और दोस्तों इसके साथ ही आपको बता दें दोस्तों कि पासपोर्ट साइज फ़ोटो और अपने साइन स्कैन पर अपलोड कर दे। बता दें कि फ़ोटो साइज जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में होने चाहिए। और दोस्तों फ़ोटो 10 से 10 के बी का साइज होना चाहिए। और दोस्तों फ़ोटो 10 से 10 के बी का साइज होना चाहिए और फोटोग्राफर का 3 से 30 के बी का साइज होना चाहिए। और दोस्तों फॉर्म भरने के बाद सबमिट करें। फिर दोस्तों अपना एक पासपोर्ट चुनें और फॉर्म सबमिट करने के बाद एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा। भविष्य के लिए रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड नोट करें, यानी दोस्तों याद कर लीजिए। फिर दोस्तों यहाँ पर देखिए सी टी टी दो हज़ार अठारह जाने क्यों टाल दी गई आवेदन की तारीख। आवेदन फीस भरने से पहले अपनी दी गई जानकारी क्रॉस चेक कर ले, उसके बाद ही फीस भरे। आप फीस ई चालान यानी दोस्तों डेबिट कार्ड के जरिए भी भर सकते हैं। फिर दोस्तों फिर जमा की गई राशि फीस रसीद का प्रिंट आउट निकाल कर जिस दुकानदार के दोस्त आप भरिएगा उसके पास जमा की गई फीस रसीद का प्रिंट आउट निकाल कर रख ले।
फिर दोस्तों यहाँ पर देखिए दिया हुआ है आवेदन फीस। CTET के लिए आवेदन करने के लिए जनरल और ओबीसी वर्ग के उम्मीदवारों को एक पेपर के लिए सात सौ और दो पेपर के लिए बारह सौ रुपये फीस का भुगतान करना होगा। वही एसएससी और एसटी वर्ग के उम्मीदवारों को एक पेपर के लिए साढ़े तीन सौ रुपया और दोनों पेपर के लिए छः सौ रुपया फीस का भुगतान करना होगा। दोस्तों आप फीस जान लिए, यानी जो जनरल और ओबीसी वर्ग है दोस्तों उनको एक पेपर के लिए सात सौ और फिर दूसरा पेपर के लिए दो पेपर के लिए बारह सौ रुपये फीस का भुगतान करना होगा। और दोस्तों वही जो एसएससी और एसटी के वर्ग के उम्मीदवारों को एक पेपर के लिए दोस्तों साढ़े तीन सौ रुपया और दोनों पेपर के लिए छः सौ रुपया फीस का भुगतान करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।